डीडवाना शहर के नागौर रोड पुलिया के पास में रेलवे क्रॉसिंग क्रॉस करते समय एक 48 वर्षीय व्यक्ति की मौत हो जाने का मामला सामने आया है। जानकारी अनुसार पालोट निवासी श्रवण कुमार पुत्र जयराम उम्र 48 वर्ष रेलवे लाइन क्रॉस कर रहा था। इसी दौरान वह ट्रेन की चपेट में आ गया, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। घटना की जानकारी पर डीडवाना थाना पुलिस मौके पर पहुंची एवं मृतक के शव को रेलवे ट्रैक से लाकर बागड़ जिला अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया एवं परिजनों की मौजूदगी में शव का पोस्टमार्टम कराकर शव अंतिम संस्कार हेतु परिजनों को सुपुर्द कर दिया। घटना को लेकर राजेंद्र प्रसाद पुत्र नानूराम के द्वारा एक लिखित रिपोर्ट डीडवाना थाने में दी गई है, जिसमें बताया गया कि श्रवण कुमार मेरे ताऊ का लड़का भाई है एवं पालोट का निवासी है। कल दोपहर ढाई बजे बजे गांव पालोट से डीडवाना घरेलू काम से आया था। शाम करीब साढ़े सात बजे नागौर पुलिया डीडवाना रेलवे लाइन क्रॉस करते समय जोधपुर से गोरखपुर जाने वाली ट्रेन से टकरा गया, जिससे मेरे भाई श्रवण को गंभीर चोटें आई, जिसकी मौके पर ही मौत हो गई, जिसके शव को राजकीय बागड़ जिला अस्पताल डीडवाना की मोर्चरी में रखवाया। श्रवण की मौत रेलवे लाइन क्रॉस करते हुए आई चोटों के कारण हुई है। ये रिपोर्ट डीडवाना थाने में दर्ज कराई गई। डीडवाना पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर अपनी आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।